Hello my dear friends and scholars, a very warm welcome to all of you once again to your own channel Aanand The Law Academy. भाई देखिए, आप सब उम्मीद है एपीओ एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे होंगे और उसमें एक पेपर है Police Act. जी हाँ, इसको आपको पढ़ना है, इसके बिना आपका सिलेक्शन नहीं हो सकता है। तो इसी के रिगार्डिंग में दो टॉपिक लेकर के आया हूँ, section 8 एंड सेक्शन 28, दोनों आपस में लिंक्ड हैं, इसलिए इन दोनों सेक्शंस को आपके सामने डिस्कस करने प्रस्तुत हुए हैं। बात क्या है सेक्शन 8 की, certificate to the police officers. जिन्होंने पढ़ा उन्होंने अच्छे से पढ़ा होगा, जिन्होंने नहीं पढ़ा वो सुन लो। जब आप पुलिस ऑफिसर बनते हैं तो आपको सेक्शन 8 के तहत आपको एक सर्टिफिकेट मिलता है। वो सर्टिफिकेट क्या बताता है कि जो उसका होल्डर होगा उसको वो जो पुलिस ऑफिसर होने के कारण पावर्स हैं, फंक्शंस हैं, जो प्रिविलेजेस, विशेषाधिकार प्राप्त हैं, ये आपको मिलेंगे अगर आपके पास वो सर्टिफिकेट आप क्लेम करते हैं कि I am the police officer, I am appointed under the Police Act 1861, तो आपसे कहा जाएगा सर्टिफिकेट है नहीं है तो you are not eligible for any privilege, any power. अगर आपके पास है तो आपको सब कुछ मिलेगा। ये सर्टिफिकेट क्या होता है? Every police officer on an appointment, appointment पर मिलता है। किसके द्वारा? Certificate under the seal of IG, जो आपका आईजी है वो आपको देगा। या फिर अगर आईजी ने कोई अदर ऑफिसर अपॉइंट कर रखा है कि मेरे बिहाफ पर ये बंदा आपको देगा वो सर्टिफिकेट, तब उस बंदे से आप सर्टिफिकेट लोगे, उस ऑफिसर से लोगे। लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा, यहां पर हर एक पुलिस ऑफिसर को सेक्शन 8 के तहत सर्टिफिकेट नहीं मिलता। जिनकी बात सेक्शन 4 में की गई है, कौन कौन? IG, DIG, assistant IG, DSP and assistant DSP, इनको ये सर्टिफिकेट इशू नहीं होता है। ये उसके नीचे वाले हैं जिनको इशू कौन कर रहा है? आईजी कर रहा है या other officer as appointed by the IG. ये बात समझ में आया? तो मतलब आपके साथ पास certificate, you are the police officer. अब एक बात और समझिए, इसी सेक्शन में लिखा गया है कि जब आप पुलिस ऑफिसर नहीं रह जाएंगे, एनी how आपका सीज्ड हो गया पुलिस ऑफिसर होना, तब आप उस सर्टिफिकेट को सरेंडर कर देंगे। ये बात ध्यान रखिएगा। लेकिन सस्पेंशन को हम क्या नहीं मानते, सीज नहीं मानते हैं। आप सस्पेंड हो, आप पुलिस ऑफिसर से निकाले नहीं गए हो, केवल सस्पेंड किए गए हो, तो ये सस्पेंशन आपका सीजेशन नहीं माना जाएगा कि आप सीज हो गए, अब आप पुलिस ऑफिसर नहीं रहे, ऐसा कुछ नहीं है। बात ध्यान रखिएगा। और इसी के फर्दरेंस में एक सेक्शन है 28। अगर कोई बंदा रिफ्यूज करता है, पुलिस ऑफिसर था, अब वो पुलिस ऑफिसर नहीं रहा, सर्टिफिकेट सरेंडर करने से वो मना करता है, तो उसे मजिस्ट्रेट क्या कर सकता है? Magistrate has power to impose him fine या इम्प्रिजमेंट कर सकते हैं या दोनों दे सकते हैं। अब अगर फाइन दिया तो 200 रुपए तक का फाइन है, और अगर इम्प्रिजमेंट है तो not more than 6 months, with labour या विदाउट लेबर, दोनों इसमें हो सकता है। ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। तो सेक्शन 8 एंड 28 आर इंटररिलेटेड, यही आपको बताना था। होप सो आपको समझ में आ गया होगा। और Police Act के वीडियोस के लिए चैनल सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, इतना कीजिए तब सेकंड पार्ट लाएंगे। चलिए, wish you all the best for your exams.